में हम जानेंगे कि सैमसंग एम इकतीस या samsung m31s mobile में wallpaper कैसे सेट किया जाता है। हम अपने सैमसंग के एम इकतीस या samsung m31s mobile में किसी भी फ़ोटो को अपने wallpaper में कैसे सेट कर सकते हैं। तो सैमसंग एम इकतीस या samsung m31s में wallpaper सेट करने के लिए सबसे पहले आपको उस फोटो को ओपन कर लेना है। आप जिस wallpaper को सेट करना चाहते हैं उस wallpaper को ओपन कीजिए और ओपन करने के बाद यहाँ पर आपको थ्री डॉट मिलेगा नीचे में, तो थ्री डॉट पर क्लिक करना है। और थ्री डॉट पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको सेट एज wallpaper मिलेगा, तो आपको सेट एज wallpaper पर क्लिक करना है। और यहाँ पर आने के बाद आपको दो तीन ऑप्शन मिल जाएगा। यहाँ पर सबसे पहले है होम स्क्रीन। अगर होम स्क्रीन पर क्लिक करते हैं तो आपका जो wallpaper है सिर्फ होम स्क्रीन पर सेट होगा। लॉक स्क्रीन पर क्लिक करते हैं तो आपका wallpaper सिर्फ लॉक स्क्रीन पर सेट होगा। तो यहाँ पर आपको तीसरे नंबर पर होम एंड लॉक स्क्रीन है, तो आपको इस पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद आपका फ़ोटो wallpaper जो है लॉक स्क्रीन पर सेट हो जाएगा और आपके होम स्क्रीन पर भी सेट हो जाएगा। यहाँ पर आपको इस पर क्लिक करना है। यहाँ पर आपको set on lock and home screen पर क्लिक कर देना है। थोड़ा सा समय लगेगा और आपका वह फ़ोटो आपके मोबाइल के wallpaper में सेट हो जाएगा। तो सेट हो चुका है। यहाँ से हम कट करते हैं और कट करने के बाद आप देख सकते हैं मेरा wallpaper यहाँ पर सेट हो चुका है।